अगर आप भी pizza खाने के शौकीन हैं, पर रोज़ रोज़ pizza घर में मंगाना महंगा पड़ जाता है, तो आज मैं आपके लिए दो ऐसी यूनिक recipe लाई हूँ जिसे आप एक बार खाएंगे तो pizza हट जाना भूल जाएंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये यूनिक recipe. ये recipe मैंने बची हुई रोटी से बनाई है। जब कभी रात की या सुबह की रोटी बच जाती है तो आप उसे इस तरह से नए तरीके से बना के खा सकते हैं। तो रोटी पे मैंने यहाँ पे सॉस लगा लिया है। अब इसके ऊपर रखेंगे चीज़ स्लाइस। रोटी पे जब सॉस लगाएं तो बहुत ही कम लगाएं, बहुत पतली लेयर हो। तो यहाँ पे मैंने चीज़ इस तरह से लगा दी। मुझे लगा कि दो चीज़ और नहीं आ पाएंगी तो इस तरह से कट करके मैंने लगा दी है। इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ ये ओरिगेनो। अब इसके ऊपर एक और रोटी रखेंगे और उसके ऊपर भी एक पतली सी लेयर सॉस की लगा देंगे। फ्रेंड्स, आप मेरा ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। तो अब मैंने यहाँ पे सॉस लगा दी। अब इस पे भी हम चीज़ स्लाइस रखेंगे। तो यहाँ पे मैं इस तरह से लगा दे रही हूँ पूरी चीज़, दो इस तरह से लगाएंगे और इसके ऊपर भी दो चीज़ लगा देंगे। साइड से अगर चीज़ निकल रही है तो आप उसे कट करके हटा सकते हैं। अब इसके ऊपर भी ओरिगेनो डाल देंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर लाल मिर्च या कुछ अपनी पसंद का मसाला डाल सकते हैं, जो भी आप खाना चाहें। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। हमें थोड़ा टाइट फोल्ड करना है। तो मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें लाल मिर्च नहीं डाली है। आप चाहें तो डाल सकते हैं अपनी पसंद से। अब इसे हम कट करेंगे साइड से। देखिए थोड़े मोटे पीस हों, इस तरह से कट करेंगे। बहुत ज़्यादा पतले या बहुत ही ज़्यादा मोटे भी ना हो। इस तरह से हम छोटे-छोटे पीसेस में इसे कट कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी ये recipe बनती है, एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा। अब एक रोटी के रोल को उठाएंगे और जहाँ पे ये छोर ख़त्म हो रहा है वहाँ पे इस तरह से एक टूथपिक को डाल देंगे ताकि ये खुले नहीं। और मैंने यहाँ पे एक Tawa लिया है, उसके ऊपर बटर पेपर रख दिया है ताकि मुझे ऑयल ना लगाना पड़े। अगर आप बटर पेपर नहीं लगाना चाह रहे हैं तो तवे पे थोड़ा सा तेल लगा दें। और इसी तरह से हम बाकी के भी रेडी कर लेंगे। सारे रोल्स को इस तरह से टूथपिक डाल के मैंने तवे पे रख दिया है। तो अब इस पे बाकी की टॉपिंग्स डालेंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे मोज़रेला चीज़, तो थोड़ी-थोड़ी मोज़रेला चीज़ डालें। अब इसके ऊपर डाल रहे हैं शिमला मिर्च और टमाटर का एक एक पीस। टॉपिंग्स आप अपनी पसंद से इस पे डाल सकते हैं। आप चाहें तो उबले हुए मशरूम डाल सकते हैं इसके ऊपर, या पनीर के पीस भी डाल सकते हैं फ्राई करके। तो यहाँ पे मैंने सारे तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम गैस पे रखेंगे और इसे ढक के पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे ताकि इसकी चीज़ मेल्ट हो जाए अच्छे से।
पाँच मिनट हो गए हैं, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बची हुई रोटी से कितना टेस्टी नाश्ता हमने बना लिया और इसमें टाइम भी ज़्यादा नहीं लगा, ना ही कोई ऑयल लगा इसमें। मेरे घर में बच्चों को तो क्या, बड़ों को भी ये recipe बहुत पसंद आई थी। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब मेरे पास सॉस का ये पाउच पड़ा था तो इसी को ही मैंने काट के इस तरह से लगा दिया इसके ऊपर। आप चाहें तो कोन में डाल के भी इस तरह से सॉस को लगा सकते हैं। तो देखा, बन गई ना यूनिक recipe बची हुई रोटी से। आप इस recipe को बनाने के लिए स्पेशली रोटी बना के रखेंगे। तो चलिए अब दूसरी recipe भी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने अगेन एक रोटी ली है बची हुई और इसे मैं इस तरह से चार फोल्ड में कर दे रही हूँ। सिर्फ हमें मार्क करने के लिए इस तरह से फोल्ड करना है। तो इस तरह से प्रेस करके हम मार्क लगा देंगे और इसे मैं कटर से काट रही हूँ, चाकू से भी आप काट सकते हैं। अब एक तरफ इसके रखेंगे चीज़ स्लाइस। चीज़ स्लाइस को थोड़ा सा मोड़ देती हूँ क्योंकि ये मार्क से थोड़ा बाहर जा रही है। अब इस तरफ से मैं डाल रही हूँ बारीक कटे प्याज और टमाटर। यहाँ पे डाल देते हैं पनीर, ये घर का बना हुआ ही पनीर है। और इस तरफ थोड़ी सी सॉस लगा देते हैं। इसमें आप अपने मनपसंद सब्जियाँ डाल सकते हैं, मेयोनी डाल सकते हैं, मशरूम डालें, शिमला मिर्च डालें, जो आपको पसंद हो वो डालिए। अब इस तरह से हम रोटी को इस तरह से फोल्ड करेंगे। एक साइड इस तरह से पनीर के ऊपर डाल देंगे और बाकी का इधर से फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए चारों तरफ से ये पैक हो गया। अब इसे हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पे सेकने के लिए मैंने Kadhai ली है और इसमें सिर्फ आधा चम्मच ऑयल डाला है। अब रोटी के पैक को इसके ऊपर रख देंगे और धीमी आंच पे ढक के सिर्फ दो मिनट तक सेकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब इसे हम पलटा दे रहे हैं ताकि ये दूसरी तरफ भी सिक जाए। अब इसे हम मोड़ लेते हैं और दूसरी तरफ भी हम ढक के दो मिनट के लिए सेक लेंगे। दो मिनट हो गए हैं तो पराठा दोनों तरफ से सिक गया है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से ही दूसरे भी हम बना लेंगे। वाह, बहुत ही टेस्टी लग रहा है ये। तो इसे अब हम बीच में से कट कर लेते हैं। गर्मा गर्म पराठा बनाया है, बिल्कुल pizza की तरह लग रहा है। एक बार आप इसे खाएंगे ना तो बार बार आपको बना के खाने का मन करेगा। तो चलिए बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कुछ स्पेशल ही प्लेटिंग करते हैं। तो इसको इस तरह से रख देते हैं और साइड से बना देते हैं सॉस से एक स्माइली, ताकि बच्चे भी देख कर ना खुश हो जाएं और झटपट से ये पराठा खा लें। आप इसे ताज़ी रोटी से भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि बची हुई रोटी हो तभी इसे बनाना है। आपको इनमें से कौन सी recipe पसंद आई मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then thank you for watching and take care.